हेलो गाइस, आपके अपने यूट्यूब चैनल study route में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं जिस टॉपिक को लेकर आया हूं, जो आप स्क्रीन में देख सकते हैं, तीन शब्द लिखे गए हैं, अंटार्कटिका, आर्कटिक और अटलांटिक। तो इन तीनों शब्दों से मैं आपको परिचित करवाऊंगा। भले ही हम इन तीनों शब्दों से फैमिलियर हों, परंतु जब इन तीनों के लोकेशन की बात आती है, क्योंकि इनके नाम भी जो उच्चारण है वो एक समान है, तो कई बार इनमें हम थोड़े से कंफ्यूज रहते हैं। तो इसी कन्फ्यूज़न को दूर करने का प्रयास करूंगा और इन तीनों शब्दों की लोकेशन के संदर्भ में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आते हैं अंटार्कटिका में। देखिए, ये है आपका इक्वेटर और ये है आपका सदर्न हेमिस्फीयर। तो देखिए, सदर्न हेमिस्फीयर में बॉर्डर में सबसे नीचे यहाँ पे सदर्न हेमिस्फीयर दक्षिण गोलार्ध के पोलर रीजन में एक महाद्वीप है, जिसे हम कहते हैं अंटार्कटिका महाद्वीप। तो जो ये शब्द अंटार्कटिका है, ये यूज किया जाता है इस क्षेत्र के लिए। नदर्न हेमिस्फीयर के पोलर रीजन में जो महाद्वीप महाद्वीप महासागर है, वो सॉरी महाद्वीप है, उसके लिए यूज किया जाता है अंटार्कटिका। और अब आते हैं दूसरे शब्द में, जो है आर्कटिक। आर्कटिक जो है, जिस प्रकार ये सदर्न हेमिस्फीयर की पोलर रीजन में है, उसी प्रकार आर्कटिक नदर्न हेमिस्फीयर के पोलर रीजन का एरिया है, जो मेनली पानी से घिरा हुआ है। इसलिए जिस प्रकार दक्षिण गोलार्ध में स्थित ये क्षेत्र महाद्वीप के रूप में फेमस है, अंटार्कटिका महाद्वीप के रूप में फेमस है, उसी प्रकार यह आर्कटिक नॉर्थ गोलार्ध के जो पोलर रीजन में है, वाटर की अधिकता के कारण यह आर्कटिक सी के रूप में फेमस, आर्कटिक सी के रूप में फेमस है। तो दोनों लोकेशन के साथ आप परिचित हो गए होंगे। यह तो आ गया आपका अंटार्कटिका और यह आ गया आर्कटिक। अब आते हैं तीसरे शब्द में, जो आपको दिख रहा होगा अटलांटिक। और जो अटलांटिक है यह भी एक महासागर है। जानते हैं इसकी लोकेशन। पहले आप कुछ कॉन्टिनेंट देख लीजिए, चार कॉन्टिनेंट, चार कॉन्टिनेंट। ये आ गया नॉर्थ अमेरिका, ये आ गया साउथ अमेरिका, ये आ गया यूरोप और ये आ गया आपका अफ्रीका। इन चारों के मध्य आपको एक महासागर दिख रहा होगा। ये देखिए, ये महासागर जो कि एस आकार में है, जो मैं आपको डिनोट करके दिखाऊंगा, ये एस आकार में एक महासागर है। यही जो महासागर है ये है आपका अटलांटिक महासागर। तो शायद आप समझ गए होंगे इन तीनों की लोकेशन, जो कि अंटार्कटिका है जो कि महाद्वीप के रूप में फेमस है, दूसरा आ गया जो अंटा आर्कटिक है जो कि महासागर के रूप में फेमस है, और तीसरा एस आकार का आ गया आपका एक और महासागर जिसे हम कहते हैं अटलांटिक महासागर। तो आशा है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।